हलो दोस्तों गुड मॉर्णिंग स्वागत एकवा फिर से आप सभी का MZT Education में दोस्तों आज है 29 जन्वरी आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे 29 जन्वरी 2021 के Current Affair के सभी Important Questions के बारे में पूरी वीडियो देखेगेगा पूरी वीडियो डिटेल में समझाए गई है अगर वीडियो पसंद है वीडियो को Like और Share जरू कर देना अगर आप हमारे चैनल पर पहले बार आया हो चैनल को सब्सक्राइब करो बेल आगेन को प्रेस करो जिससे आने वाली वीडियो आपसे मिस ना हो और दोस्तों आप हमारा अप्लिकेशन डाउनलोड करके उस पर Free मे Quizzes वगरा Swap कर सकते हैं आप हमारे Telegram Group से जूर सकते हैं वहाँ पर आपको PDF फाइल भी मिल जाती है PDF फाइल डाउनलोड करने के लिए सब ही PDF फाइल वहाँ पर वाइलबल है इन सब के लिए आपको Add the Rate MZT Education सर्च करना है Telegram पर आपको मिल जाएगा वो चैनल जोइन कर लिज सम्मानित नहीं किया जाएगा तो देखिए दोस्तों ऊपर के जो तीन option है इनको पद्म विभूशन मिलेगा जबकि सुमित्रा महाजन जी जो की पूर्व लोग सभाई speaker रही है इनको पद्म भूशन दिया जाएगा ना कि पद्म विभूशन ओके अगला किस संस्था को सु किस राज के निर्वाचन कार्याले को राष्टिय सरस्रिष्ट चुनावी आचरंड पूस्कार 2020 मिला तो अभी हाली में मेगाले के मुख निरवाचन अधिकारी कार्याले को दोस्तों बेस्ट एलेक्टरॉल प्रैक्टिस 2020 अवार्ड दिया गया है किसके दोरा भारतिये नि दिया गया, नए दिल्ली में राष्ट्रपती रामनात कोविन जी ने मेघाले के CEO, अब ये CEO वो वाला नहीं है, चेफ एक्जिक्टोव ओफिसर वाला नहीं है, चीफ एलेक्शन कमिस्नर वाला CEO, तो CEO कौन है वहां के, एफ आर खार कोंगर, तो एफ आर खार कोंगर, जो की मेघाले के CEO है, चीफ एलेक्शन ओफिसर हैं, इनको वर्चुली प्रदान किया गया, किसके दोरा राष्ट्रपती रामनात कोविन जी की दोरा ने दिल्ली में, किलिर, अब आया है मेघाले, तो हम लोग मेघाले के बारे दोस्तों, मेघाले अपना बॉर्डर केवल और केवल असम से सेयर करता है, असम राज्य से सेयर करता है, ठीक है, उसके बाद इधर ये बांगलादेश से सेयर करता है, मेघाले, मेघाले, मडीपुर और तिप्रा, अभी हाले में 21 जनवरी को अपना राज्य स्थापना के Chief Justice कौन है वो है विस सुनाथ सोमत दरजी के लिए अगला है। अगला है मडिपूर हाइग कोड के नए मुख्य नयाधीज कौन बने मडिपूर हाइगोट इसके नए Chief Justice किये गए हैं दोस्तों वो बने है PV संजे कुमार कौन PV संजे कुमार को मडिपूर हाई कोट का नया चीफ जसिस बनाया गया है किसकी जगह पर आए हैं ये राम लिंगम सुधाकर्ज की जगह पर आए हुई हैं इससे पहले ये पंजाब और हर्याना हाई कोट में जज थे अब ये पर मोट करके यहाँ पर चीफ जसिस बना दिया कुमार क्लियर चलिए मड़िपूर हाई कोट की बने हैं मड़िपूर देखिए मड़िपूर ये रहा मैप में इंफाल यहाँ की राजदानी है एन वीरेंज जिंग यहाँ पर है बीजेपी पार्टी से चीफ मिनिश्टर गवर्नर है नाजमा हेपतुला कीबूल लामजाव नेशनल पार्क दुनिया का एक मात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क कहाँ पर है मड़िपूर में ही है ये लोकटक जील पर बना हुआ है लोकटक जील पर ठीक है चलिए मड़िपूर किसे इसे अपनो बॉर्डर सेयर कर रहा है ये नागा लैंड से असम से और मिजोरम से अपनो बॉर्डर सेयर करता है अच्छा दोस्तों पिछले दिनों में कुछ जो चेंज हुए है उन में से कुछ का रिविजन में करा ही देता हूँ जैसे यहाँ पर आसपास के हाई कोट में यहाँ पर है गुवाहाटी हाई कोट गुवाहाटी हाई कोट इन चार राजो का हाई कोट है दोस्तों असम, अवणांचल प्रदेश, मिजोरम और मेगालया इन सबका हाइकोट है गुवाहाटी हाइकोट और इसके चीफ जिसिस हैं, अभी हाली में जो बनाये गए है सुधानसु धूलिया जी, इनका नाम आपको याद रखना है, सुधानसु धूलिया, जमु एंड कस्मीर हाइकोट के पंकजमित्तल बनाये गए हैं, एस मुरली धर को दोस्तो ओरिसा हाइकोट का नाया चीफ जिसिस बनाया गया है, अगला देखते हैं, अगला है टॉप 10 ग्लोबल रैंकिंग में दुनिया की सबसे बड़ी आइटी कंपणी कौण बनी, तो दोस्तो टॉप 10 ग्लोबल रैंकिंग अभी हाली में जारी हुई है दुनिया की बड़ी IT कंपनियों की, इसमें टॉप पर बनी हुई है Accenture, Accenture कंपनी ये टॉप पर बनी हुई है, पहले भी थी टॉप पर, अभी भी टॉप पर है, सेकेंड पर है IBM, थर्ड पर है TCS, Tata Consultancy Services, फोर्थ पर है Infosys, देखें पहले और दूसरे नंबर पर IBM और Accenture पहले से ही बरकरार थे, TCS बन गई है, तीसी सबसे बड़ी IT कंपनी, दुनिया की, ओकी, Accenture कंपनी दोस्तों, इसका मार्केट कैप है, 26 बिलियन डॉलर, IBM का मार्केट कैप है, 16.1 बिलियन डॉलर, और बहुत करीब पहुंच गई है TCS, 15.0 बिलियन डॉलर अकपर, ठीक है, यह IBM को जल्द ही पीछे करने वाली है, Infosys में बहुत ही अच्छा सुधार देखने को मिला है, यह चौते पोजिशन पर है, लेकिन अभी 8.4 बिलियन डॉलर पर है, ठीक है, यह चौते अस्थान पर पहुंच चुगी है, इसके बाद अगर IT कंपनीयों की बात करें, भारत की जो इस टॉप 10 लिस्ट में सामिल है, उसमें सातवे अस्थान पर है HCL, इसके बाद नवे अस्थान पर है Wipro, तो इस प्रकार से TCS, HCL, Infosys और Wipro, यह चार भारतिये IT कंपनीयों भी इस टॉप 10 लिस्ट में सामिल है, तो आपको पहला अस्थान याद रखना है, तीसरा अस्थान याद रखना और चौता भी अगला कुशन है, भारत ने साल 2021 में UN सांति निर्माड कोस के लिए कितना अनुदान देने की खुशना की, तो भारत दोस्तों, 2021 में United Nations Peace Building Fund में, इसमें United Nations Peace Building Fund, यानि सही उक्तराष्ट सांति निर्माड कोस, इसमें 1.5 लाक डालर, 1.5 लाक डालर देने की खुशना की है, दे जो भी देश होते हैं, इसमें दुनिया के कई देश मिल करके Fund करते हैं, चाहे अमेरिका हुआ, चाइना हुआ, एंडिया हुआ, सभी देश जो बड़े-बड़े देश हैं, वो Fund करते हैं, तो फिर वो Organization चलता है, ठीक है, इनी Fund के collection से ही, ऐसे ही भारत इस बार देगा 1.5 ल लाने के लिए किया जाएगा, ठीक है, तो टोटल कलेक्शन हुआ है, 439 मिलियन डॉलर, कितना, 449 मिलियन डॉलर का टोटल कलेक्शन हुआ है, इंडिया की तरब से जो अभी ऑफीसियल बयान आया है, यूइन में जो भारत के अस्थाई प्रतनिधी है, टी एस तिरू मूर्ती उन्हेंने गुशना किये, ठीक है, तिरू मूर्ती, टी एस तिरू मूर्ती का नाम याद रखेगा, यूनाइटर नेशन में भारत की ये अस्थाई प्रतनिधी है, क्लियर, चलिए, अगला देखते है, अगला है, तमिल नाडु में पाई गई नई चीन्टी का नाम किसके नाम पर रखा गया, तो अभी हली में दोस्तों, तमिल नाडु में एक नई चीन्टी पाई गई है, खोजी गई है, जिसका नाम रखा गया है, प्रोफेसर अमिताब जोसी जी के नाम पर, प्रोफेसर अमिताब जोसी दोस्तों, एक बायो साइन्टिस्ट हैं, प्रोफेसर ह तो इनके सम्मान में इनके नाम पर वहाँ पर खोजी गई एक नई चीटी का नाम रखा गया है ये जो चीटी है ये उकेरिया परजाती की है किस परजाती की? उकेरिया परजाती की और ये जो उकेरिया प्रजाती होती है दोस्तों ये भारत भर में इसकी 14 अलग अलग प्रजातियां पाई जाती है ठीक है उकेरिया प्रजाती की तो वरतमान में अभी 14 प्रजातियां पाई जाती है उसी में से एक प्रजाती की नई प्रजाती की चीटी तमिलांड में खोज मैनेजिंग डियाक्टर एंड चीफ एग्जेक्यूटिव ऑफिसर न्यूक्त किया गया है धनलक्षमी बैंक केरल में इस्थी थे एक बैंक है इसके जो अभी तक M.D. और C.E.O. थे सुनील गुर्बक्षनी कौन सुनील गुर्बक्षनी तो उनकी जगह पर जेके सीवन को संजीव कृषनन जी हैं अगला देखते हैं अगला है हाली में चुनाव आयोग ने किस नाम से डिजटल वोटर आईडी कार्ड लांच किया तो अभी हाली में चुनाव आयोग ने इपिक नाम से एक डिजटल वोटर आईडी कार्ड लांच किया है डिजटल वोटर आईडी होगा आप अपने मोबाइल में ही अपना आईडी कार्ड अपना वोटर आईडी डाउलोड कर सकते हैं अभी दोस्तों आपको याद होगा 25 जनवरी को राष्टिय मतदाता दिवस मनाया गया तो उसी के उसर पर यह भी लांच किया गया है भारतिय चुनाव आयोग के द्वार अब आया है भारतिय चुनाव आयोग, Election Commission of India इसके बारे में कई बार रिविजन मैं कराता हूँ और जितनी बार कराता हूँ मैं बताता हूँ यह बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है और लगातार एक्जाम्स में यहाँ से कुश्चन्स बनते भी हैं इसको आपको बहुत अब ध्यान से देखना भी चाहिए अनु 6-324 में दोस्तों भारतिय समिधान में भारतिय चुनाव आयोग के बारे में कहा गया है कि भारतिय चुनाव आयोग एक स्वायत संस्था होगी जानि इस पर किसी का किसी भी प्रकार से कोई दबाव नहीं होगा भारतिय चुनाव जो है इसमें तीन प्रकार के अधिकारी होते हैं एक होता है और दूसरे है भारत के उ और रोड़ा जी इन तीनों का नाम आपको याद रखना है छलेए अगला देखते हैं अगला है इस्टोनिया की पहली महिला प्रधानमंत्री कौनों नहीं इस्टोनिया एक European country है दोस्तों इसकी अभी हालि में पहलीई महिला प्रधान मंत्री बन गई है काजा क्लास दोस्तों ये रिफॉर्म पार्टी से हैं वहाँ पर और इनकी पार्टी ने जीध दर्ज की है अब बन गई हैं वहां की नई प्राइम मिनिस्टर अच्छा एक और बहुत ही अच्छा रिकार्ड यहां पर बना है एस्टोनिया द यहां के बन गई है प्राइम मिनिस्टर तो दुनिया का एक मात्र ऐसा देश है जहां पर राष्ट्रपती और प्रधानमंद्री दोनों हुई वीवेन है क्लियर चलिए वर्ड मैप में आपको दिखाते हैं इस्टोनिया है कहां पर देखिए दोस्तों यह रहा सबसे पहले हमारा प्यारा भारत यहां से हम लोग आएंगे यूरोपियन कॉंटिनेंट में यूरोपिये महादीब की तरफ बढ़ेंगे यहां पर आपको दिखेगा दो होती है यहां की रजधाने यहां की करंसी होती है यूरो यूरो होती है यहां की मुद्रा क्लियर चलिए अगला देखते हैं अगला कुश्चन है हाली में अक्षे कुमार ने किस सोदेसी निर्मित गेम को लांच किया तो अभी हाले में अभनेता अक्षे कुमार ने दोस्तो फौजी नाम से एक गेम लांच किया है यह स्वदेशी रूप से भारत में निर्मित गेम है इसको बनाया है N-Core Games ने किसने? N-Core Games ने इसको याद रखेगा N-Core Games का नाम ये पूछा जा सकता है N-Core Games ने इसे बनाया हुआ है पबजी की तरज पर ये भी गेम है इसका फुल फाम होता है Fearless United Guard फुल फाम भी आपको याद होना चाहिए Fearless United Guard पबजी जो था इसका फुल फाम था दोस्तो Player Unknowns Battleground क्या था? Player Unknowns Battleground और फौजी जो है इसका फुल फाम है Fearless United Guard तो अभी हाली में इसे लांच किया गया है अच्छा अक्षे कुमार जी ने ये भी घुशना की है कि इस गेम का जो भी इंकम होगा उसका 20% भारत के वीर ट्रस्ट को डोनेट किया जाएगा तो ये भी आपको ध्यान रखना चाहिए अगला देखते हैं अगला कुशन है हिंदुस्तान Unilever Limited के नए कारिकारी निदेशक और CFO यानी Chief Financial Officer कौन नियुक्त किया गया है तो अभी हाली में रितेश तिवारी जी को नियुक्त किया गया है यहां का CFO यानी Chief Financial Officer और Finance Executive Director क्लियर रितेश तिवारी जी दोस्तों स्रीनिवास फाटक जी के नियुक्त किया गया है इनका कारेकाल 1 मई से सुरू होगा 1 मई 2021 से इनका कारेकाल सुरू होगा रितेश तिवारी जी का बात करते हैं हिंदुस्तान Unilever Limited का दोस्तों इसकी Parent Company है Unilever Unilever एक British Company है तो इसकी ये parent company है ठीक है हिंदुस्तान Unilever Limited जो है इसकी अस्थापना होई थी 1933 ने मुंबई में इसका headquarter है और इसके वरतबान में CEO यानि Chief Executive Officer है संजीव महता कौन है संजीव महता अगला देखते हैं हाली में किस केंद्रिये जेल से जेल परेटन पहल सुरू किया गया तो अभी हाली में महराष्ट की यरवडा जेल से दोस्तों जेल परेटन पहल सुरू किया गया है यह महराष्ट के पूरे में इस्थित है यरवडा या यरवदा ठीक है जेल परेटन पहल वहां से सुरू किय गया है महराश्ट्र के कारगार विभाग के द्वारा जेल डिपार्टमेंट के द्वारा क्यों शुरू किया गया है उद्देश से क्या है इसका मेन परपज है जिससे छात्रों को दोस्तों इस जेल के एतिहासिक अनुभाव यानि की historical experience के बारे में आवगत कराना ये जेल दोस्तों डेर सो वर्सो पुरानी है देर सो वर्स पहले स्थापित की गई थी तो इसके इतिहास के बारे में श्ट्यssa को आवगत कराने के लिए जेल परेटन पहल सुरू किया गया है महराश्ट के द्वारा अच्छा आपको B option में दिckh ये भी अक्सार चैर्ची में लेता है यह है न्यपी प्रियाग राज कमर्णार करोड पार का खर्ज क्रहिए नहीं कह पर बनाया किया है उず लियारी की बेख गशों कर फमीलूर सोकिलर नवी सीप में辛苦 गट में लुद्ला-वजフाराय। चौधा वर्सों तक सीम रही, 2016 में इनका निधन हुआ, शुरुवात में हलकी ये एक्रेस थी, बाद में धिर धिर पॉलिटेक्स में आ गई, तो इनका निधन हुआ था 2016 में, 2018 से ही इनका इसमारग बनाया जाना शुरू हुआ था, तीन वर्सों में इसमारग बनकर के तयार ह हुआ है, क्लियर, अब आया है तमिल नाडू, तो हम लोग तमिल नाडू के महारग जान लेते हैं, ये रहा तमिल नाडू देखिए, भारत में सबसे नीचे है, चे नई जो है, इसकी राज़ानी है, एके पलानी स्वामी, यहां के चीफ मिरिश्टर है, गवर्नर है, बनव केरला से अपना बॉर्डर ये सेयर करता है, क्लियर, तो बस दोस्तों ये तो थी हमारी आज की दिन की वीडियो, कैसी लगी है वीडियो, आप लोग कमेंट करके बताइए, वीडियो को लाइक कर दीजे, सेयर कर दीजे अपने दोस्तों के पास, और अगर आपने अभी तक को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल अगर को प्रेस कीजिए, जिसने आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहे, चलिए बात करते हैं, कुशन सब्दर देगी, आज का पहला कुशन है आपके लिए, अंतर अश्टे म चलिए दोस्तों बस रखते हैं इतना ही वीडियो में, वीडियो को देख लिए हो, आप जाओ जल्दी से इसकी क्विज भी सॉल्ब कर लो, क्विज MZT एप पर आपको मिल जाएगी, PDF आपको मिलेगी हमारी टेलिग्राम ग्रूप पर, टेलिग्राम ग्रूप पर दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार जैहिंद, वंदे मातरम